नमस्कार दोस्तों आप सबको नए साल की धेर सारी सुप कामन आए जैनवरी चलिये जानते हैं करन्ययाराशी के बारे में कैसा रहेगा आपका ये महीना जानते हैं आपके job business के बारे में जानेंगे आपकी life में finances कैसे होने वाले हैं, आपकी upcoming situation और आपकी obstacles का रहने वाले हैं, जानते हैं कुछ नए students के बारे में, किसी की request आई है बार बार की please students के बारे में कुछ बताया जाए, तो जी बहुत बताते हैं आपको, तो बात करते हैं हम आपके बारे में कि आपका January कैसे जाने वा होता है, कि जब हम कभी भी किसी चीज के शुरुबात करते हैं, तो हम पहले beach बहुते हैं, और beach जब बहुते हैं, तो definitely जब beach निकलता है, तो दाना भी फटता है, मिक्ते भी फटते हैं, तो cracks आते हैं, ऐसे ही आपकी life में हो रहा है, आपको लग रहा है, सब कुछ तहस हो र जरूरत नहीं है, कुछ पूरा ना जाता है, तब ही कुछ नए आता है, लेकिन जब भी आप किसी beach को डालते हैं, जब वो अंकुरित होता है, तो definitely वो अपनी जगा खुद बनाता है, आपको करना क्या है, आपके घर में, कहीं पे भी अगर आपको ऐसा feel होता है, कि आपके बात को लेकर बड़े परेशान है, शायद आपका पैसा कहीं अटक गया है, या आपके उपर कोई कजार चड़ गया है, जिसे आप उतार नहीं पारे, अगर ऐसा कुछ हो रहा है, तो धियान दीजेगा मेरी वीडियो में जो जो बताने वाली हैं, दूसरी बात, बहुत कोशिश करी आपने कि आपके सर से बर्डन हट जाए, चीजे खतम हो जाएं, आपकी एक बहुत साउंड, साइलेंट और साउंड लाइफ आप जी पाएं, हर बार आप कोशिश करते एक नई शुरुवात, लेकिन अट दे एंड अपडेट हो जाते, आपके अंदर के जो विल पावर है ना, वो कहीं न कहीं अब तूटती जा रही है, आपके उमीद के रास्ते जो आपको दिखते थे, वो आप कहीं न कहीं खतम होते जा रहे हैं, पड़ ऐसा अगर आप ना करें, तो जादा अच्छा है, इसका सबसे बड़ा सोलूशन है, आपके घर में जि कोई भी ऐसा लोहे का समान जिसमें जंग लग चुकी है, जो आपके यूज में नहीं है, क्रिप्या करके इन सब चीजों को अपने घर से बहा निकाल दीजे, क्योंकि घर में जैसे ही आप साफसफाई करेंगे, पुरानी चीजे जाएंगी, तब ही नई चीजे आएंगी, ये सब कर लीजे, पैसा आपके भागे में लिखा है, कर्ज आपने चड़ा जरूर लिया है, बर उतर भी जाएगा, ये उपाए कर लें, आपकी फैमिली में, कोई ना कोई ऐसी रिनाउन या रिस्पेक्टफुल और मैच्चॉर लेडी है, या आपके फ्रेंज सकल में भी ह या आपकी बॉस भी हो सकती है, अगर आप अपनी life की परसनल चीजों के बारे में उनसे को डिसकस करें, तो आपकी life की बहुत सारी चीजें है जो डिसॉल्फ हो सकती है, बहुत experience lady है, बहुत समझदार lady है, सबसे बड़ी बात क्या है, कि उस lady की life की experience है, वो ऐसे है कि give you an answer, कि बिटा ये सही नहीं है, ये गलत है, ये ऐसे ऐसे, उनकी guidance आपको बहुत help करेगी, अपने जबान पे लगाएं थोड़ी सी लगाम, क्योंकि जब आप पो गुस्सा आता है, आप बहुत करूर बोलते हो, बहुत गलत बोलते हो, वो नहीं बोलना, है ना, जबी भी खास खयाल रखेंगे, किसी की बात, आपकी बात से किसी का दिल ना दुखे, अगर आप इन चीजों का खयाल रखेंगे, तो आपकी लाइफ में ऐसी बहुत जारी problems हैं, जो solve हो सकती है, क्योंकि आपकी बात, कुछ आदमी लोग बात करते हैं, तो कुछ भी बोल देते हैं, तो फरक नहीं पड़ता, लेकिन जब एक आदमी का औरत को कुछ कहता है, चाहे आपकी छोटी बेहन हो, चाहे बेटी हो, चाहे बीवी हो, चाहे माँ हो, आप कहे देते हो, लेकिन औरती कैसी होती हैं, वो sensitive होती है, उनके दिल में बात बैठ जाती है, तो आपकी कुछ ऐसी में हैं जो आलेटी पढ़ाई कर रहे हैं अब उनका दिल हो रहा है कि चलो हम कुछ पैसे भी कमा लें तो अगर आपका ऐसा कुछ विचार बन रहा है तो बिल्कुल आप जॉब भी कर सकते हैं पढ़ाई के साथ साथ आप जॉब करें क्योंकि आपकी जो फ्यूचर गोल्स हैं और आपकी जो डिरेक्शन में आप जा रहे हैं वो थोड़ी लक्जिरी सेग्मेंट पे आप जा रहे आपको लगता है सबसे अच्छी बात है कि खुद कमाओ अपने पर अपना कमाओ और अपने पर उड़ाओ इस सबसे अच्छा तरीका है और ऐसा है तो कर लिजाएगा कोई प्रॉब्लम नहीं है ठीक है गाइडेंस की बात करते हैं जितनी होफ आपने रखी है लाइफ में गेडाने बीज़ादए एक काम करेगी आपको फूटफूर रियुलर्ट डे सकती है और आपकी ऑपस्टेकल क्या है आपको अबस्टे लिए है कि आप बहुत Fort a fear में हूं कहीं नहीं अपने आपको ट्राफ फिल कर से ब करते हो हर समय पहर हर रास्ते में आपको लगता है नहीं नहीं गाड़ी चलाओंगे तो लग जाएगी नहीं आर में इंट्रव्यू दूंगी तो मैं फेल हो जाओंगी ऐसा नहीं होता है ऐसा नहीं होता है जब भी कुछ करते हो नया कुछ भी करोगे तो कहीं तो पहुंचना पड़ेगा कुछ तो करना प होगा तो ठीक है नहीं होगा this for the good betterment हमेशा यह सोच के चलो नहीं हुआ तो उसके लिए कुछ आपके पास better opportunity आ रही है यह हमेशा सोच के जाओगे तो आपकी जिन्दी में strength भी बढ़ेगी आपके future goals बढ़ेंगे और आप जो authority figure बनना चाहते हो ना वो आप तभी बनोगे लेकिन जब आप शान्त बैठते हो एक कुल अकेले में बैठते हो और कुछ चीजों को सोचते हो यार यह गलत था या यह सही था क्या यह होना चाहिए था है ना तब आपको एक clarity नजर आती है अगर आप उस clarity को शान्त बैठकर देखोगे बिना गुसे के बिना गाली में जी वो भी तो जरूरी है देखा मैंने यही बात आपको बोली और यही मेरे दिल में बड़ी देश से चल ली थी कि आपको ने एक प्यार की जरूरत है किसी के हग की जरूरत है मां का प्यार जिसे हम गले मिलते हैं मां से जपी पाते हैं कोई भी आपको प्यार करने वाल अगर आपके फादर है या आपकी मदर है और अगर आप जाके उनके साथ गले मिले इस नाट मैटर की आप किस एज के हैं क्या मैटर करता है आपकी बॉंड का आपकी रिलेशन्शिप मैटर करता है आपने किसी चीज़ का बड़ा इंतजार किया है बहुत इंतजार किया है अपनी बातों को ना बोलना सीखे मतलब एक्सप्रेस करना शुरू कीज़े प्यार से जो गुसा तो बहुत आता है लेकिन प्यार से है ना और अगर किसी चीज़ का इंतजार किया वर्थ वेटिंग फॉर तो उसका भी अब आपको पता रग जागा कि वर्थ थी उस वक्त को अगर आपने वेट करके अपने प्यार की वेट करिये तो वो सही समय अब आ चुका है जब आपका आपका सही प्यार मिलेगा कमेंट बॉक्स पे कमेंट करें और हमारी वीडियोस को फॉलॉ अप कर दिए दू लाइक और सुस्क्राइब आने चानल मिलती हूँ बहुत जल्द अपनी नई वीडियोस के साथ मैं आपकी अपनी डॉक्टर अर्चना जैन नमस्कार